हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सोशियोलॉजी के पेपर 2 में एक बार फिर से, और आगे बढ़ाते हुए पेपर 2 को काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रही है कहानी। आप नोट्स प्लीज़ साथ साथ पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए, इग्नू से पढ़ते रहिए, क्योंकि आज का जो टॉपिक है that is B2। B2 शुरू करने जा रहे हैं आज। B2 में हमारे पास जो टॉपिक है that is caste system. Caste system पर बहुत सारे पर्सपेक्टिव्स पढ़ने हैं हमें। हमने पहले जैसे A1 में भी 3 पर्सपेक्टिव पढ़े थे, उनमें भी कास्ट पर बात की, जैसे श्रीनिवास ने बात करी, वहाँ पे GS घुरे ने बात करी। तो इसी तरह से हम आज देखेंगे और पर्सपेक्टिव्स, ठीक है, कि कास्ट सिस्टम पे लोगों ने क्या क्या कहा। Then आगे फर्दर पार्ट्स हैं, छोटे छोटे पार्ट्स हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट है, पेपर में सवाल पूछे जाते हैं। बट लेकिन ये एक पर्टिकुलर चीज़ है which will enrich you like anything for sociology, ठीक है दोस्तों। तो फोकस कीजिए इस पर। पैरेलली जैसे हम सब बाकी बच्चों से जैसे हमारी कुछ बात होती है मेल पर एटसेट्रा, तो प्रीलिम्स का थोड़ा सा अभी फीवर तेज़ होना शुरू हो गया है। प्रीलिम्स के अभी आप साथ साथ फोकस बनाए रखिए। टेस्ट सीरीज़ के जो शेड्यूल है उसको फॉलो करते रहिए। टेस्ट सीरीज़ में आपके अपडेटेड पेपर डालने वाले हैं, क्योंकि कुछ लोगों ने अभी प्रीवियस पेपर जो हैं, प्रीवियस पेपर को भी वीडियोस वगैरह डले हुए हैं, उनको डिस्क्रिप्टिव पेपर हैं बहुत सारे, तो काफ़ी डिटेल्ड डिस्कशन है, वीडियो डिस्कशन, उनको आप फॉलो कीजिए, क्योंकि जो नए वीडियो आ जाएंगे फिर से दबाव बन जाएगा, 6 के 6 वीडियो ऐड होंगे। तो इसीलिए आप एक बार प्रीवियस जो हमारे जो 6 करंट अफेयर्स वाले जो पहले टेस्ट थे उनको डाउनलोड कर लीजिए PDF उनका, क्योंकि अगर वो प्लेटफॉर्म से चले गए तो आप डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। तो ठीक है, वो उनको 6 जो करंट अफेयर्स के टेस्ट को डाउनलोड कर लीजिए, उनके वीडियो सोल्यूशंस में से नोट्स बना लीजिए, क्योंकि हम टेस्ट अपडेट करने वाले हैं वहाँ पर। ऑलराइट दोस्तों, चलिए शुरू करें कास्ट सिस्टम। ये अगेन हमारे मेंटरशिप प्रोग्राम से ही, सॉरी जो हमारा क्रैश कोर्स था मेंस का, उसके जो सोशो के पार्ट से हमने इसको वीडियो को बनाया एंड अब आपके सामने है ये, और इसमें से नोट्स बनाइए, PDF share हो रहा है, वेबसाइट अपडेट कर रहे हैं, सब कुछ बहुत सारा काम चल रहा है। आप बस साथ साथ चलते रहिए, धीरे धीरे करते ही बड़ी चीज़ें होंगी। ऑलराइट, चलिए ओके। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। सोशो का पेपर 2 कंटिन्यू कर रहे हैं एंड इसमें टॉपिक हमारा आ चुका है कौन सा, B2। ठीक है, तो B2 cover कर रहे हैं, तो इसमें इसका टॉपिक का नाम ही क्या है, कास्ट सिस्टम। तो कास्ट सिस्टम पे आपको कह रहे हैं कि कुछ पर्टिकुलर लोगों के आपको पर्सपेक्टिव पढ़ने हैं कास्ट सिस्टम पर, जैसे जिन्होंने, जैसे घुरे ने क्या कहा, श्रीनिवास, डूमो, ऑन्द्रे बेटे। जैसे घुरे एंड श्रीनिवास का हमने काफ़ी देखा, लेकिन ऑन्द्रे बेटे एंड लुई डूमो का आपको अभी तक इतना आइडिया नहीं है। तो मेरा यही यहाँ पर थोड़ा सा एक फोकस रहेगा कि मैं AB and LD, है ना, इनको LD बोलेंगे, अभी इतना नाम लंबा नाम कौन बोले, and AB and LD focus करेंगे। पैरेलली मैं आपको जैसे यहाँ फीचर्स ऑफ कास्ट सिस्टम इन्हीं के पर्सपेक्टिव से हम देखेंगे ना कि ये क्या बोलते हैं, वो क्या बोलते हैं। Then untouchability, इस पर भी आपको मैं थोड़ा सा चाहता हूँ कुछ कंटेंट प्रोवाइड करना ताकि एग्जाम में अच्छे से क्वेश्चन अटेम्प्ट हो सके। ठीक है दोस्तों, तो चलो शुरू करते हैं यहाँ पे बिल्कुल तेज़ी से। सबसे पहले बात करते हैं ऑनरे के AB की। तो AB का जो व्यू कास्ट का, ये ब्रॉडर पर्सपेक्टिव है आपको मैं दे रहा हूँ कि जब आप सब पढ़ लेंगे आपको ये दोबारा से कहानी क्लियर हो जाएगी, लेकिन अभी जाने तो रिफ्लेक्सिव। रिफ्लेक्सिव का मतलब हुआ कि ये कहते हैं कि कास्ट ऐसा है कि ऐसा नहीं है, स्टैटिक नहीं है, वेरियस जो सिचुएशंस के अंदर ये अपने आप को बदलती है, इलास्टिक है। ठीक है, डिफ्यूजिव, डिफ्यूजिव मतलब कि फैलती है, एक पर्टिकुलर चीज़ पर ही सिर्फ ये सीमित नहीं है, जैसे let's say सिर्फ हिंदूज की प्रॉपर्टी नहीं है, जगह जगह देखी जाती है। एंड then उसके बाद ये कह रहे हैं कि वेरिएबल एक्सप्लेनेशन है कास्ट की, मतलब कि कास्ट की कोई एक स्टैटिक एक्सप्लेनेशन नहीं हो सकती कि इसी कारण कास्ट आई थी या कास्ट इस कारण नहीं आई थी, जैसे ऋग्वेद से आई थी, वर्ना से आई, जैसे वर्नाज अनाउंस किए थे एटसेट्रा। तो एंड then ये इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो मैंने अंडरलाइन भी किया, वो है वेबेरियन। वो कह रहे हैं कि हमें वेबेरियन तरह से ही हमें समझना है कास्ट को एंड जो उसके आसपास जुड़ी हुई चीज़ों को, and then rather as seeing them as good और बैड, कि अच्छी हैं बुरी हैं। कहते हैं हमें वेबर की तरह से, वेबर ने हमें क्या बताया था, वेबर ने बताया था कि तीन तरह की चीज़ें होती हैं। वेबर बोलते हैं कि क्या कि अगर समाज में स्ट्रैटिफिकेशन तीन बेसिस पे हो रही है, या तो क्लास में आप ऊपर नीचे हो, है ना, इकोनॉमिक तरह से बताते हैं। Then वो बताते हैं कि आपको या तो पॉलिटिकल पावर की तरह से, एंड then एक वो क्या बताते हैं स्टेटस। तो ये तीन था। यहाँ पर इनको थोड़ा सा ऑल्टर करते हैं। ये देखो क्लास तो है, कहते हैं इकोनॉमिक तरह से भी हो रही है, पावर की तरह से भी हो रही है, पॉलिटिकल, एंड then तीसरा स्टेटस कहते हैं क्या है, कास्ट, जो कि बर्थ से मिलता है। इंपॉर्टेंट चीज़ें, ये दो चीज़ें बिल्कुल इंपॉर्टेंट, ठीक है। बुक का नाम CS, जो वहाँ पे कास्ट क्लास पावर था, सॉरी जो क्लास पावर स्टेटस था CSP बोलते हैं। यहाँ पर क्या हो गया, caste class power. Weberian perspective use करके इंडिया को स्टडी किया, ठीक है। ट्रिनिटेरियन मॉडल भी कहते हैं इसको, आपको पता ना ये वर्ड, ये ट्रिनिटेरियन मॉडल, ऐसे ऐसे शब्द यूज करने हैं हमने एग्जाम में। ओके, ट्रिनिटेरियन मॉडल स्टडी कहाँ पे की, जो तमिलनाडु के एक विलेज तंजौर जो डिस्ट्रिक्ट में, क्या नाम है विलेज का, श्रीपुरम। तो इनको इसको श्रीपुरम की स्टडी भी कहा जाता है, जहाँ पे जो एबी ने बहुत कुछ जो अपनी थियराइजेशन करी। ओके, आगे यहाँ पर ये भूलोगे तो नहीं, CCP बहुत ही हम पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन दोबारा मैं आपको रिवाइज ही करा रहा हूँ कि कास्ट है ना, जो क्लास एंड पावर के बियॉन्ड क्या स्टेटस को हटाकर कास्ट कर दिया, जो कि आपको पता है कि जो कास्ट भी हमारा बर्थ ओरिएंटेड ही है। ओके, then आगे अब डायनामिज्म। डायनामिज्म में क्या बताते हैं वो, क्या कहते हैं जो इंट्रा एंड इंटर दोनों ही कास्ट में हायरार्की है। कहते हैं ऐसा नहीं है कि let's say Brahmin top पर हैं and then Kshatriya and then जो हमारे वैश्य शूद्र, वो कहते हैं ब्राह्मण्स के अंदर भी जैसे वो कह रहे हैं कि कुछ अयंगर्स हैं कुछ नॉन अयंगर्स हैं, इनकी भी हायरार्की है। तो कहते हैं कि हायरार्की कास्ट कहते हैं बहुत डायनामिक है, एक ऐसा नहीं ब्राह्मण सभी यूनानिमसली ऊपर हो गए, कहते कोई ब्राह्मण के अंदर भी विद इन ब्राह्मण्स भी आपकी जो सेगमेंट्री नेचर है हायरार्की वहाँ भी दिखती है, ठीक है। वेरियस, क्योंकि सब कास्ट वेरियस टाइम्स पे बनी है, इसीलिए कहते हैं कास्ट बहुत डायनामिक है और it refuses to die. और कहते हैं इसीलिए क्लास से इसको इक्वेट कर पाना हो ही नहीं पाएगा। कहते हैं क्लास एक अलग चीज़ चल रही है, कास्ट एक अलग चीज़ चल रही है इंडिया में। एंड then वो क्या बोलते हैं कि जो हाँ कहते हैं विद इन कास्ट ना, देखो विद इन कास्ट जैसे ऐसा नहीं है कि सभी के सभी ब्राह्मण एक जैसे अमीर हैं गरीब हैं, तो कहते हैं विद इन कास्ट भी इकोनॉमिक वेरिएशन है। इसी कारण वो क्या बोलते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि विद इन कास्ट आपकी जो एंडोगेमी हो जाएगी, ठीक है। तो इसीलिए वो क्या बोलते हैं कि यहाँ पर पहले बात वो बोलते हैं कि ना, इसीलिए जैसे let's say कि ये ब्राह्मण एंड ये ब्राह्मण, ब्राह्मण 1 एंड ब्राह्मण 2, इनकी क्लास डिफरेंट है, let's say ये अमीर हैं, let's say ये गरीब हैं, तो इनकी आपस में शादी नहीं होगी क्योंकि इनकी क्लास मैच नहीं करती, क्योंकि एक रिलेटिवली रिचर है और एक पुअरर, ठीक है। तो इसीलिए वो बोलते हैं कि class is a very important consideration, ठीक है, एंड एक्सक्लूजन हो जाती है अगर क्लास आपकी सेम ना हो तो। इसीलिए जैसे कहते हैं, जैसे लुई डुमो अब हम आगे पढ़ेंगे, वो PNP का मॉडल देते हैं। PNP is purity and pollution, कि कुछ कास्ट प्योर है, कुछ कास्ट पॉल्यूटेड मानी गई। एंड then AB बोलते हैं सर और भी तरीका है एक्सक्लूड करने का, ज़रूरी नहीं है कि प्योरिटी के बेसिस पे, पॉवर्टी के बेसिस पर भी एक्सक्लूजन हो सकती है, ठीक है। अगर कोई इंसान पुअर है तब भी वो एक्सक्लूडेड हो सकता है। तो ठीक है, ये PNP किस तरह से अमेंड किया, बहुत ही देखो AB इसीलिए ना बहुत शायराना टाइप्स के हैं, ठीक है। जैसे वेबर को अपनी तरह से चेंज कर दिया एंड then LD को अपने हिसाब से चेंज कर दिया। LD को तो बहुत ही इन्होंने सॉलिड क्रिटिसाइज किया हुआ, हम वो पढ़ेंगे भी, ठीक है। तो PNP क्या बना दिया इन्होंने, पॉवर्टी एंड पॉल्यूशन। वो कहते हैं इसीलिए हम कहते हैं स्ट्रैटिफिकेशन सिर्फ कास्ट ड्रिवन है, कह ही नहीं सकते, क्लास is very important, इसलिए जो कहते हैं मैं कह रहा हूँ वही सही है। ओके, then एक किताब लिखते हैं कास्ट ओल्ड एंड न्यू, उसमें जो योगेंद्र सिंह जी की मॉडर्निटी को वो थोड़ा सा क्रिटिसाइज करते हैं। वो बोलते हैं कि जैसे कहते हैं इंडियन सोशल स्ट्रक्चर को आपने तीन तरह से देखा, कास्ट जो कि हायरार्की है, जजमानी में इंटरडिपेंडेंस या वर्टिकल टाइज देखेगी ना आपस में किस तरह से वेरियस कास्ट डिपेंडेंट है, एंड हिंदू वैल्यू सिस्टम को आपने बताया कि हायरार्किकल ग्रेडिंग है वैल्यूज़ की, है ना। तो ओके, तो कहते हैं लेकिन अभी मॉडर्निटी के दबाव में इगैलिटेरियन समाज, रैशनल समाज, मॉडर्न वैल्यू सिस्टम आ रहा है, ठीक है। इसीलिए कह रहे हैं चेंज जो है वो दिख रहा है हम सभी को, लेकिन कास्ट भी इलास्टिक है, जो कास्ट है वो डायनामिक है, कास्ट साथ साथ बदलती जा रही है। ओके, then आगे यहाँ पे ये वर्ड हमने बिल्कुल जो शुरू में जो चैप्टर नंबर 5 किया था पेपर 1 में, वहाँ पे मैंने आपको बताया भी था लास्की, जो जरहाल लास्की से हमने कंपेयर भी किया था। नॉनदलेस वापस आते हैं तो यहाँ पर जो वो क्या बोलते हैं, जो प्रिविलेजेस पहले कहते हैं क्यूमुलेटिव हुआ करती है, अब डिस्पर्स्ड हैं। मतलब जो टॉप की कास्ट थी मोर और लेस वो क्लास 1 बन जाती थी, पावर 1 एंड वाइसे वर्सा, कि क्लास 1 है तो अपने आप को कास्ट टॉप पे ले आती थी एंड पावर भी सारी कॉन्सेंट्रेशन हो सकती थी वहाँ पर। तो कहते पहले सारे प्रिविलेजेस क्यूमुलेटिव थी, कहते अब क्या हो रहा है, अब बहुत सारे परमुटेशन कॉम्बिनेशन पॉसिबल है। हो सकता है कि जो कास्ट नंबर 1 हो बिल्कुल टॉप पे हो, वो क्लास में काफ़ी पीछे हो, पावर में तो बहुत ही पीछे हो, ठीक है। इसलिए कहते हैं वेरियस PNC आ रहे हैं। पहले क्या थी क्यूमुलेटिव ओल्ड, अब क्या आ रही है new is dispersed. Dispersed type की प्रिविलेजेस हैं कि किसी के पास अगर कास्ट में टॉप है तो क्लास में टॉप नहीं है, पावर में टॉप नहीं है, ठीक है। तो कहते हैं लेकिन स्टिल अभी भी क्या हो रहा है, ब्राह्मण्स ही ज़्यादा दिखते हैं प्रोफेसोरियल रोल्स में, ठीक है। पंडित वाले ना, पंडित क्या होते थे जो अभी भी आपने सुना होगा ना, इंग्लिश वर्ड भी होता है पंडित, पंडित मतलब कि किसी सब्जेक्ट मैटर का एक्सपर्ट। तो ये प्रोफेसर्स कहते हैं अभी भी जो ब्राह्मण्स ही ज़्यादा दिखते हैं, इनकी रिसर्च करी, AB की रिसर्च है ये। And then Kshatriya police and army में बहुत जाते हैं, अभी भी बहुत बिजनेसमैन जो हैं वो वैश्य कम्युनिटी के हैं। शूद्राज अभी भी कहते हैं क्लास 4 एम्प्लॉयज़ तक ही सीमित हैं। ओके, इसीलिए वो बहुत ही सॉलिड डायलॉग क्या मारते हैं कि कहते हैं कास्ट में क्रैक्स डेवलप हुए हैं लेकिन अभी कोलैप्स नहीं करी है, it is still not collapsed. Okay, अब ये लुई डुमो को क्रिटिसाइज करते हैं। वो क्या बोलते हैं कि लुई डुमो कहते हैं कि caste is unique to India, ठीक है, और कहते हैं बर्थ में स्टेटस मिल जाता है, दोबारा आप उसको दोबारा नहीं पा सकते, एक बार जो स्टेटस बर्थ पे मिल गया वही मिल गया। तो वो कह रहे हैं नहीं सर ऐसा यूनिक नहीं है, कहते हैं क्वीन, नोबिलिटी, पोप, ये सभी तो कहते हैं अपने बर्थ की एफिलिएशन पर आते हैं, हमारे यहाँ यूनिक कैसे हुआ? कि ऐसा नहीं होता ना कि किसी को भी हम वहाँ पे क्वीन एंड किंग बना दें, ऐसा नहीं होता, एक पर्टिकुलर एक लीनिएज चाहिए, नोबिलिटी का भी सेम आइडिया है, लीनिएज चाहिए। एंड then कहते हैं एंड ऐसा भी नहीं है इंडिया में कि सिर्फ और सिर्फ जिसका बर्थ एक पर्टिकुलर जगह पे हुआ वही रिलीजियस स्टेटस प्राप्त करेगा। कहते हैं जैसे गुरु नानक, बुद्ध, साई बाबा, ये सभी ऐसी कास्ट में पैदा हुए जो कि रिलीजियसली अदरवाइज हाई नहीं मानी जाती, प्रीस्टली क्लास या सॉरी प्रीस्टली कास्ट नहीं है, लेकिन तब भी ये क्या बन गए रिलीजियस उस पर बहुत हाई। इंडिया में ऐसा हो सकता है, it is not a prerogative of birth, ऐसा नहीं पैदा हो गए उस कास्ट में तभी आप भगवान बन सकते हो या तभी आप प्रीस्ट बन सकते हो, टॉप प्रीस्ट, उसके बिना भी बन सकते हो, ठीक है। तो अब ये बोलते हैं इसीलिए जो लुई डुमो है वो मनुस्मृति है, कि मनुस्मृति मतलब उस मनुस्मृति में क्या बताया गया कि औरत को किस तरह से बिहेव करना चाहिए and etcetera etcetera, very very patriarchal book है ना, it is assumed to be. तो वहाँ पे बहुत कुछ बताया हुआ कि किस तरह से करना चाहिए, ऑट टू बी वाला कि क्या करना चाहिए instead of what it is, कि अभी क्या है, ठीक है। मनुस्मृति अगर हम पढ़ें जैसे वो लिखी गई थी पहले जो 100 से जो 102 टू 500 AD के बीच में लिखी गई है कभी भी, तो ऐसा माना जाता है कि अगर हम मनुस्मृति पढ़ें तो ऐसा नहीं, ज़रूरी नहीं है कि हमें उस टाइम का एग्जैक्ट बता रही है वो कि कैसे सोसाइटी कैसे थी, हमें वो बस ब्रॉडर एक आइडिया दे रही है कि वो मनु, ऋषि मनु जो है वो कैसे इमेजिन करते हैं, ठीक है। इसीलिए वो कह रहे हैं कि जो ओवरऑल जो एलडी का आइडिया है, LD is very ought to be type, कि एलडी बता रहे हैं ऐसा होना चाहिए, जबकि ऐसा है ये एलडी नहीं बताते, ठीक है। एंड then उसके बाद एलडी क्या है, ब्राह्मणिज्म को जो चैलेंजेस आए वेरियस, इवन एमएनएस ने बताया इतने चैलेंजेस की जो ब्राह्मणिज्म को, संस्कृताइजेशन, डोमिनेंट कास्ट, ये वो है ना, कहते हैं तो एलडी इग्नोर कर देते हैं, एलडी को उनके बारे में पता ही नहीं है। ओके, वैसे आपको बताता हूँ, एलडी तो पढ़ने आए थे इंडिया में फ्रांस से, एंड यहाँ के उन्होंने देखा कि कास्ट बड़ी यूनिक चीज़ लगी, तो then he started studying caste and he researched and then later on तो इतना मज़ेदार रिसर्च है इनकी एलडी की कि भारत सरकार ने इनको टॉप पुरस्कार भी दिए हैं। ओके, then LD का क्रिटिसिज्म का चल रहा है ना यहाँ पर कि यूनिक को उन्होंने ख़त्म किया, then है ना एलडी बोलते हैं कि कास्ट यूनिक है और बर्थ के साथ ही आपको एसोसिएटेड होती है, तो एबी इसको डिस्ट्रॉय करते हैं इस आर्ग्यूमेंट को। Then LD says कि सिर्फ और सिर्फ कास्ट से ही हायरार्की बनती है, ए बी कहते हैं नहीं सर क्लास एंड पावर से भी बन सकती है। एलडी कहते हैं कि इंडिया तो होमो हायरार्किकस है, होमो मतलब ह्यूमंस, कि ह्यूमंस की हायरार्की लगी हुई है यहाँ पर, which is not a very good thing. कहते हैं West is homo equulus, humans को इक्वली ट्रीट करता है वो, which is a good thing. वो कह रहे हैं, ए बी कह रहे हैं सर ऐसा नहीं है, आप वेस्ट में जाके देखिए रिलीजियस रिवाइवलिज्म हो रहा है, इंडिया में सेकुलराइजेशन बढ़ रही है, जब ए बी लिख रहे हैं तब की बात है, ठीक है। तो इसीलिए वो कह रहे हैं कि आप इसको कंपेयर मत करो। वो कह रहे हैं कि then AB writes कि it is not Not a matter of type, ठीक है, ऐसा नहीं है कि ये अलग टाइप ये अलग टाइप है ना, इंडिया अलग एंड वेस्ट अलग। कहते हैं it is not a matter of type what, but क्या है ये, कहते हैं it is a matter of degree, सिर्फ डिग्री का फ़र्क है कि कोई ज़्यादा इक्वली ट्रीट करता है, कोई थोड़ा रिलेटिवली कम इक्वली ट्रीट करता है, that's it, it is a matter of degree, ठीक है, मैटर ऑफ डिग्री है than a matter of kind. All right, चलो then caste and politics पे क्या बोलते हैं। पॉलिटिक्स में particularly he is against caste based reservation. AB क्यों अगेंस्ट है कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन के? वो कह रहे हैं मेरिटोक्रेसी को, मेरिट किल हो रही है इससे, और पैथोलॉजिकल DOL हो रहा है, जो जो नहीं कर सकता उसको वो वाले काम दे दिए गए, तो कहते हैं पैथोलॉजिकल डिवीजन ऑफ लेबर है। एंड then वो कह रहे हैं ये कास्ट कॉन्शियसनेस को बहुत स्ट्रॉन्ग कर रहा है। मॉडर्न इंडिया में बोल रहे हैं हमें कास्ट से अगर दूर जाना है तो कॉन्शियसनेस वीक करने के बजाय उसको स्ट्रॉन्ग कर रहा है ये। Then वो बोल रहा है कि हिस्टोरिक रॉन्ग्स, जो हिस्ट्री में जो किसी ने गलत किया उसको आज आप करेक्ट करने की ट्राई कर रहे हो, कंटेम्प्रेरी नीड्स को आप नहीं देख रहे, ठीक है। एंड then वो कह रहे हैं वर्टिकल डिविजन्स क्रिएट कर रहे हो आप कंट्री में, ठीक है, वर्टिकल डिविजन्स क्रिएट हो रही हैं कि पर्टिकुलरली एक पर्टिकुलर तरह की आपने सेगमेंट को आपने प्रिविलेज दे दिया, दूसरे सेगमेंट को आपने प्रिविलेज बिल्कुल उसको रादर उनसे प्रिविलेज विड्रॉ कर लिए, क्योंकि मॉडर्न सोसाइटी अगर आप देखें तो it is very class based, economy based है, इकोनॉमी बेस्ड है ना, इकोनॉमी बेस्ड। अगर चीज़ें आप अफोर्ड नहीं कर सकते तो आपको चीज़ें नहीं मिलेंगी। तो इसीलिए देखो वो कह रहे हैं, इसीलिए कहते हैं कि अगर आप कास्ट के बेसिस पे अभी भी करते रहोगे, क्योंकि चीज़ें तो क्लास के बेसिस पे मिलनी शुरू हो गई हैं बहुत सारी, कि अगर आपके पास पैसे हैं तो ही चीज़ें अफोर्ड कर सकते हो, अच्छी एजुकेशन, अच्छी सर्विसेज। तो लेकिन अगर वो कह रहे हैं कि कास्ट के बेस पर रिजर्वेशन दोगे तो वर्टिकल डिविजन्स होती ही जाएंगी कंट्री की। एंड then वो कह रहे हैं कि इवन की स्पिरिट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को भी ये इसके खिलाफ है, इसको अगर आप प्रोलॉन्ग करते रहोगे तो कॉन्स्टिट्यूशन तो इक्वालिटी वगैरह प्रमोट कर रहे हैं, तो कहते हैं ये कैसे करोगे आप फिर, तो इसीलिए he is against caste based reservation. Okay, then and then आगे वो पॉलिटिक्स एंड कास्ट के बारे में बात करते हैं, तो वो कहते हैं कि इवन अमेरिका में भी लोग ना वेरियस सोशल चीज़ों के कारण वोट करते हैं, जैसे क्लास, जेंडर, है ना, कलर, इनके नाम पे वोटिंग जो आपका बिहेवियर इन्फ्लुएंस होता है। कहते हैं इंडिया में कहते हैं अगर कास्ट अगर आ रही है बार बार तो ऐसा नहीं है कुछ यूनिक चीज़ नहीं हो रही है, वहाँ पर भी हम वेरियस एस्क्रिप्टिव आइडेंटिटीज़ के बेसिस पे करते हैं अमेरिका में, इंडिया में भी कर देते हैं। Then वो कहना है कि सिर्फ और सिर्फ अगेन इंडिया में सिर्फ कास्ट इकलौता फैक्टर नहीं होता पॉलिटिक्स में, फ्रेंडशिप भी होती है, लीडरशिप भी मैटर करती है, है ना, तो ये बहुत कुछ चीज़ें मैटर करती हैं। Then उनसे पूछा गया कि प्राइमोर्डियल कि ऐसी ऐसी आइडेंटिटी जैसे कास्ट, फैमिली, रिलीजन, इनके नाम पे वोट मांगे जा रहे हैं, तो ऐसा क्यों हो रहा है? वो कह रहे हैं कि as a reaction to oppression, कि ऑप्रेस्ड कोई पर्टिकुलर कम्युनिटी बहुत टाइम से ऑप्रेस्ड है, पर्टिकुलर तरह का कोई कास्ट ऑप्रेस्ड है, तो उनका रिएक्शन है ये, और सेल्फ असर्ट करने का कि हम भी हैं कुछ, नंबर बेस्ड है ना, तो इसीलिए। एंड then कहते कुछ लोग तो स्टेटस को जैसे चाहते हैं मेंटेन करना कि हमारे जो हाथ से कभी सत्ता ना जाए, तो स्टेटस को मेंटेन करने के लिए भी ऐसा करते हैं कि अब हमारी फैमिली को वोट करो या हमारी कास्ट रिलीजन को वोट करो एटसेट्रा, ठीक है, ओके।
Then वो कह रहे हैं कि कास्ट इसीलिए डायनामिक है, स्टैटिक नहीं है, ठीक है। एंड then वो कह रहे हैं कि इसीलिए वो कह रहे हैं कि कास्ट एक एम्पिरिकल रियलिटी है, ऐसा नहीं है कि इंस्टीट्यूशन है, कहते एम्पिरिकल रियलिटी दिखती है हमें हर तरफ, कल्चर, इकोनॉमी, रिलीजन, आइडियोलॉजी सभी इनको स्ट्रेंथन करते हैं, ठीक है। एंड then criticism के बारे में अगर आप देखो तो एबी का क्रिटिसिज्म बहुत ही ब्रॉड क्रिटिसिज्म हो सकता है, जगह जगह हो सकता है। तो जैसे अभी जैसे गेल ऑम्बेट बोलती हैं कि वो कह रहे हैं कि ओवर एम्फेसाइज कर दिया कास्ट में चेंज को, कहते इतना नहीं बदला, दलित अभी भी काफ़ी एक्सप्लॉइटेड है। एक और बात यहाँ बता रहा हूँ आपको मैं, जब भी whenever you read this name Gail Omvedt, है ना, तो क्या है, she is always talked about Dalits, ठीक है, दलित्स के बारे में कि how they have been very very oppressed, ठीक है, सुपर ऑपरेस्ड। तो इसीलिए कभी भी आपको let's say कोई पॉइंट अगर आपको आ रहा हो दलित्स के रिगार्डिंग कि किस तरह से एक्सप्लॉयटेशन उनकी पे बारे में कोई पॉइंट आ रहा हो, तो गेल ऑम्बेट का नाम लिख के थोड़ा सा प्रो दलित आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो अदरवाइज मिसकोट जनरली जहाँ तक पॉसिबल हो ना कीजिए, लेकिन let's say आपको नाम नहीं याद आ रहा तो एक आधा लिख भी सकते हैं, ठीक है। गेल ऑम्बेट ने जनरली कहा ही होगा कभी प्रो दलित, ये बहुत ही स्कॉलर थी, अभी भी हैं वैसे तो। Then आनंद चक्रवर्ती वो क्या बोलते हैं कि कहते हैं कि हेजेमनिस्टिक डोमिनेशन, कि जैसे हेजेमनी बनाकर जो डोमिनेट करते हैं, कि हेजेमनी मतलब कि आइडियाज़ पे कंट्रोल कर लिया है ना, एंड रिसोर्सेज पे कंट्रोल, हेजेमनी बना ली, अपनी अपनी पकड़ बना ली, तो उसके साथ डोमिनेशन, कहते उसको तो स्टडी ही नहीं किया, कास्ट के क्लास के एंड पावर के बियॉन्ड है ये, कि ज़रूरी नहीं है ना कि कोई भी ऐसा हो सकता है जो हेजेमनी बनाए एंड अकॉर्डिंगली फिर वो बाकी सभी जैसे क्यूमुलेटिव प्रिविलेजेस ले जाए, है ना। एंड then वो बाकी बोलते हैं कि जैसे वो योगेंद्र सिंह जी बोलते हैं कि प्रिसीजन नहीं है, है ना, एंड then integrated study नहीं है, कहीं पर दिखती है कहीं पर नहीं, ऑब्जेक्टिव नहीं है, तो वाई सिंह का हमने मॉडर्नाइजेशन में भी देखा था। ओके, एक और ये देखो यहाँ पर ना इनके ना वेरियस पॉइंट्स आपको पूछे जाते हैं एग्जाम में, कि जैसे कि एबी का व्यू आप बता दीजिए कास्ट पर, तो एबी का व्यू अगर कास्ट पे बताया तो ना इन सभी को ना दिमाग में रखना कि उनके ब्रॉडर व्यू क्या है, ठीक है। एंड then कौन सी किताब, विलेज का नाम, स्टडी कहाँ पे किया, then broader view के बाद आप बताएंगे इन्होंने तो सीसीपी मॉडल देकर स्टडी किया, एंड then ये बोलते हैं कि ये तो इंट्रा कास्ट भी हायरार्की है, सिर्फ इंटर कास्ट हायरार्की नहीं है, ठीक है। And then poverty and pollution, LD के बारे में बात करी, एंड then उसके बाद आप आगे बढ़ते रहें, क्यूमुलेटिव डिस्पर्स्ड पॉइंट्स कहीं लिख के रखेंगे ना, सिर्फ ये छोटे छोटे पॉइंट्स बार बार पढ़ेंगे आपको दिमाग में आएंगे वहाँ जाके, ठीक है। एंड then जो एलडी का क्रिटिसाइज करते हुए बताते हैं किस तरह से कि एक ही मॉडल पे नहीं सर, कास्ट नहीं, तीन के नाम पे करना पड़ेगा एटसेट्रा, है ना, ये बहुत सारी बातें हैं। Then caste का कहाँ पे पॉलिटिक्स में यूज़ हो रहा है, रिजर्वेशन के खिलाफ हैं ये एटसेट्रा, है ना। तो एंड थोड़ा सा एक दो पॉइंट क्रिटिसिज्म के भी लिख सकते हैं। तो ये AB पर हमें काफ़ी बातें पता लगी हैं। AB के बारे में आप जगह जगह और भी लिख सकते हैं। आपने AB अगर कहीं और भी लिखा हुआ तो you can again ना go back there and to your notes, यहाँ पे इसको दोबारा भी लिख सकते हैं आप। MNS हमने पढ़े हैं, MNS, लेकिन मैं थोड़ा सा इनके बारे में थोड़ा सा और चाहता हूँ बताना। तो इनका फील्ड व्यू है ना, आपको पता है, स्ट्रक्चर फंक्शनलिस्ट है। And then caste among India other essays किताब है, सोसाइटी एंड रिलेशन जो religion among the Coorgs of Mysore.
तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा चेंज करो, रिलेशन नहीं है, रिलीजन है। 1952 की इनकी बुक है ये, society and religion among the Coorgs of South India है। वैसे मैसूर भी लिख सकते हैं क्योंकि साउथ इंडिया मैसूर एक ही बात है, वैसे वहीं पर स्टडी की थी, among the Coorgs of South India. Okay, तो यहाँ पे इनके देखो 4 पॉइंट हैं जिन पर हम स्टडी करेंगे। तो ऐसे ना हमेशा ना समरी से लिख लिया करो शुरू में, क्योंकि देखो ये क्यों लिख रहा हूँ यहाँ पे मैं, जब आप पेपर से पहले पढ़ोगे आपको सारी कहानी याद आ जाएगी क्या थी कहानी। तो देखो वर्ण एंड कास्ट, इसको कंपेयर करेंगे। देखो वर्णा नहीं बोलते, वर्ण होता है ये। अगर आप बोलो, क्योंकि जैसे अंग्रेज़ों ने राम को रामा कर दिया, कृष्ण को कृष्णा कर दिया, तो this is how English people use to write with an A, ठीक है, ए लगाते हैं पीछे, तो it is one. Okay, nonetheless वापस आते हैं। तो एक इनका पॉइंट है वर्ण एंड कास्ट पर, दूसरा है स्ट्रक्चर ऑफ कास्ट और caste mobility, caste and politics, secularisation. बातें गिनी चुनी ये 3-4 ही करेंगे, लेकिन अलग अलग हेडिंग्स में पढ़ोगे तो थोड़ा आपको भी रिटेन करना आसान रहता है। 3-4 बातें हैं, डोमिनेंट का, संस्कृताइजेशन, वेस्टर्नाइजेशन, आपको भी दिखेगा कि अच्छा संस्कृताइजेशन में रिचुअल मोबिलिटी, सेकुलर मोबिलिटी, तो ये ब्रॉडर बातें दिमाग में रखोगे तो you will also be able to correlate and quote, ठीक है, कोट भी कर पाओगे, थोड़ा कॉन्फिडेंट भी फील करोगे कि बहुत सारी चीज़ें नहीं है, थोड़ी सी चीज़ें हैं, वही घुमा घुमा के हम बार बार कोट करते रहते हैं। ओके, वैसे हाँ, मतलब ऐसे भी नहीं है कि बिल्कुल ही कोई चीज़ नहीं है, थोड़ी सी इतनी भी थोड़ी नहीं है कि आप इस पर ध्यान ही ना दो, हैं तो सामान तो बहुत सारे, लेकिन मैं ये क्या कह रहा हूँ कि अगर आप फिर भी इसको अगर थोड़ा थोड़ा सा कन्फाइन करके लिखोगे, आप थोड़े से ऐसे कन्वीनियंट हो जाओगे एग्जाम से पहले, रिकॉल करना आसान होगा, रिवाइज करना आसान होगा। एक छुट्टी मिलती है ना एग्जाम से पहले, तो रिवाइज करना आसान होगा। ओके, then वर्ण एंड कास्ट, इस पर क्या बोलते हैं, वो कहते हैं इंडिया को कास्ट के हिसाब से पढ़ना चाहिए, वर्ण के हिसाब से नहीं पढ़ना चाहिए। वो कहते हैं कि जैसे पहले जो अर्लियर हमारा व्यू क्या था, पहले वाला व्यू कि जैसे कास्ट है, या फिर जैसे जो इवन की हिस्टोरिक जो व्यू है वो क्या है कि कास्ट या तो रेस या वर्ण से आई है। तो कहते हैं वर्ण है क्या, what is वर्ण, है ना, वर्णा सिस्टम जो वर्ण बोलते हैं क्या ये, कहते हैं ये जो ऋग्वेद में पुरुषोत्तम में लिखा हुआ, ऋग्वेद खुद श्योर नहीं है कि वर्ण है क्या, कि या तो वर्ण कलर है या वर्ण ऑक्यूपेशन है। जैसे आपने अगर सुना होगा कि भगवान कृष्ण को, कि भगवान Krishna is little dark in colour, है ना, he is a little dark, तो उनको क्या बोलते हैं, कृष्ण वर्ण के हैं वो, कृष्ण वर्ण या श्याम वर्ण बोलते हैं ना, आपने वर्ड सुना होगा श्याम वर्ण। श्याम वर्ण is, वर्ण is colour, Shyam is dark, वर्ण is colour, तो he is okay. तो यहाँ पे ऐसे लगता है कि वर्ण is colour, but at the same time जो एक ही परिवार के जैसे ब्राह्मण सिर्फ और सिर्फ वो पढ़ाई लिखाई वाले काम कर रहे हैं तो ऑक्यूपेशनल लगता है, है ना, कुम्हार का बेटा कुम्हार, तो ये ऑक्यूपेशनल भी है। तो कहते हैं ऋग्वेद खुद श्योर नहीं है, पुरुषोत्तम में 4 वर्ण की बात हुई है, तो वो खुद श्योर नहीं है कि हम कलर की बात कर रहे हैं या ऑक्यूपेशन की। तो कहते हैं लेटर ऑन हमें कैसे पता चलेगा। ओके, ठीक है, आप इनका पॉइंट समझ रहे हैं कि वर्ण यहाँ पर क्लैरिटी नहीं जनरेट करता जो सोर्स है ऋग्वेद।
Then वो कहते हैं ग्रेजुअली तो इंटरमिक्सिंग हो गई है कलर और ऑक्यूपेशन की, तो इसीलिए वर्ण के बारे में बात करना तो फ्यूटाइल है, यूजलेस है। तो लेकिन कहते हैं जैसे वर्ण को अगर देखें हम तो वर्ण कहते हैं इंडिया की डिस्टॉर्टेड एक इमेज प्रेजेंट करेगा कि सिर्फ तीन तरह चार तरह के लोग हैं, सिर्फ चार तरह के काम कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। कहते लेकिन हाँ, कहते वर्ण एक रेडीमेड मॉडल तो प्रेजेंट करता है इंडिया में कास्ट सिस्टम प्रेजेंट करने का कि हाँ हायरार्की एग्जिस्ट करती है, ओके ये ब्राह्मण, ये क्षत्रिय, ये वैश्य, ये शूद्र, ठीक है। हाँ कहते हैं रेडीमेड मॉडल प्रेजेंट करता है कि हायरार्की होगी, लेकिन हायरार्की क्या होगी, हो सकता है किसी किसी जगह पर शूद्र टॉप पर आ गए हो ना, क्योंकि उनके पास लैंड वगैरह थी, शूद्र is farming community, तो लैंड के कारण ऊपर आ गए हो। तो ऐसे कहते हैं we just can't be sure कि कैसे चल रहा होगा सिस्टम वहाँ पर, लेकिन कास्ट कहते हैं अगर हम पढ़ेंगे तो हमें काफ़ी क्लैरिटी हो जाएगी कि ओवरऑल की स्ट्रैटिफिकेशन कैसे हो रही है, हायरार्की कैसे बनी हुई है। ओके, तो then आगे वो जैसे वो बोलते हैं वेस्ट स्ट्रेटिफाइड है, हायरार्किकल नहीं है। इंडिया कहते हैं हायरार्किकल है, हायरार्की लगी हुई है, एक कोई ऊपर है कोई नीचे है। ओके, वो कहते हैं जैसे डिफरेंट कास्ट ने डिफरेंट जगहों पर, कहते हैं अगर हम जानने की ट्राई करें यूनिफॉर्मिटी से अगर समझना है तो हमें वर्ण उसको समझने में हेल्प करता है, ठीक है। कहते हैं इसलिए वेरियस रीजन्स में ना इंटरलिंकेज की तरह प्रोवाइड करता है ये, तो इसलिए कहते हैं इसलिए वर्ण ऐसा भी नहीं कि वर्ण को डिस्कार्ड कर दें, लेकिन हाँ कहते हैं वर्ण एक अकेडमिक तरह से चीज़ रह जाएगी instead of let's say practical. Practical चीज़ क्या है, कास्ट। तो कहते हैं इसलिए कहते हैं वर्ण है वो फंक्शनल इंटरलिंकेजेस दे रहा है। और कहते हैं लेकिन कहते हैं जैसे ज़रूरी नहीं है कि ये हमेशा ऐसे ही नजर आए हमें, BKVS है ना, ब्राह्मण क्षत्रिय एंड जो वैश्य शूद्र, कहते हैं ऐसा नहीं है। कहते हैं इनइक्वालिटी हमेशा ज़रूरी नहीं परमानेंट रहे, संस्कृताइजेशन है ना हो सकती है, कोई कास्ट ऊपर नीचे भी आ सकती है। Then कहते हैं जैसे राजगोंड, क्योंकि जो ऐसे बताते हैं वो गोंड्स थे, गोंड्स के पास लैंड आई बहुत सारी, तो उन्होंने खुद को क्षत्रिय घोषित कर दिया, कहते हैं हम हैं राजगोंड, ठीक है जी। तो ये MNS ऐसे क्लेम करते हैं। चौहान ने खुद को राजपूत डिक्लेयर कर दिया, यादव ने खुद को कहते हैं वंशी क्षत्रिय। तो ये एग्जाम्पल्स याद रखना, पेपर में कोट कर सकते हैं हम। ओके, then वो आगे क्या बोलते हैं कि कहते हैं जैसे भक्ति मूवमेंट के कारण बहुत सारे ब्राह्मण्स भी आए, एंड जैसे ना जो जो नए नए जो प्रीस्ट बने वो खुद को ब्राह्मण डिक्लेयर कर दिया। एंड कहते हैं इसीलिए कहते हैं कास्ट वेरियस इन्फ्लुएंसेज में मोबिलिटी प्रोवाइड तो करती है। एग्जाम्पल्स याद रखना, I repeat, ठीक है, इंडिया के एग्जाम्पल हैं, आप चाहें तो इनको पेपर 2 में भी कोट कर सकते हैं। ओके, और कहते हैं इसीलिए इंडिया को हमें कास्ट के पर्सपेक्टिव से समझना है, ना कि वर्ण के। बहुत बढ़िया जी, ठीक है। अब वो कहते हैं कि कास्ट में मोबिलिटी होती है, मोबिलिटी की बात करें, कहते हैं सर कास्ट में दो कंपार्टमेंट्स होते हैं कास्ट के, एक तो रिचुअल, एक सेकुलर। सेकुलर में क्या होता है, कहते हैं पावर मिल जाए, वेल्थ मिल जाए, एजुकेशन मिल जाए, ठीक है जी। एंड कहते हैं रिचुअल में क्या होता है, फिर कहते हैं रिचुअल में पॉल्यूशन प्योरिटी होती है, कोई कास्ट पॉल्यूटेड है, कोई प्योर है, कहीं डीटी वर्शिप हो रही है ना, जो अगेन वेरियस कास्ट के वेरियस डीटीज हो सकती हैं, एंड ब्रॉडली किसी को डीटी को वर्शिप करना अलाउड है, किसी को नहीं अलाउड है ना। लैंग्वेजेस, जो पंडित जो थे पहले ब्राह्मण्स थे उनकी, जैसे अगर आपको मैं क्विकली समझाऊँ, अगर वैसे ये बड़ा ही मज़ेदार वैसे एक चैप्टर होता है ये हिस्ट्री में, एक जैसे आपने नाम सुना होगा ना Sanskrit, then there is something called Prakrit, है ना। तो Sanskrit is pure language, Prakrit is natural, है ना। प्राकृति आपने सुना होगा वर्ड प्राकृति, प्राकृत is natural, जैसे जो आप और मैं बोलते हैं इंग्लिश, है ना, स्लैंग, ये मतलब मोर और लेस, not slang exactly, जो नेचुरली हम जो यूज़ करते हैं आप और मैं लैंग्वेज जो हम बोल रहे हैं, हम ना प्रॉपर हिंदी बोल रहे हैं ना प्रॉपर इंग्लिश बोल रहे हैं, हम मिक्स सा कुछ बोल रहे हैं, तो ये प्राकृत है। प्राकृत होती है कॉमन लैंग्वेज। तो जो लैंग्वेज भी इस तरह से हिरार्किकल लगी हुई थी, जो ब्राह्मण्स जो टॉप वाले लोग थे संस्कृत बोलते थे, आपके मेरे जैसे जो आम लोग थे वो प्राकृत बोलते थे। एंड then कोई सुपर कूल लोग भी थे, वो क्या बोलते थे, वो लैंग्वेज का नाम क्या था, विकृत। विकृत इज कि बिल्कुल बिगाड़ दी गई, ठीक है, विकृति हो गई उसकी, विकृत, ठीक है। ये तीन तरह की लैंग्वेजेस थी। संस्कृत जो थी वो टॉप पीपल की, ब्राह्मण्स वगैरह की, प्राकृत आपके मेरे जैसे आम लोगों की, विकृत थोड़े से और अल्ट्रा कूल जो डिलिंक्वेंट हुआ करते थे, ठीक है, उनकी लैंग्वेज थी। तो ये तो चलो हटाई देते हैं। ग्रेजुअली जैसे बुद्ध वगैरह ने प्राकृत में स्पीच दी तो बुद्ध बिकेम बुद्ध। तो ऐसे ना, वैसे थोड़ा सा ऑफ the track बात बता रहा हूँ आपको मैं, जब भी ना दुनिया में चीज़ें बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएंगी, जो इंसान आके उनको सरलता से समझा देगा वो महात्मा बुद्ध बन जाएगा उस ज़माने का। तो ठीक है, आप समझ गए अब रूल क्या है दुनिया में बहुत ऑसम बनने का, बहुत फेमस बनने का, कि बहुत कॉम्प्लेक्स चीज़ों को अच्छे से समझ कर लोगों तक पहुँचा दो, and people will start respecting you, valuing you, ठीक है। क्योंकि बहुत ही जो ऑब्सक्योर लगती थी चीज़ें वो इतनी मुश्किल है ही नहीं, क्योंकि लैंग्वेज कॉम्प्लेक्स है डज not mean वो चीज़ कॉम्प्लेक्स हो। तो इसीलिए प्राकृत, ठीक है, प्राकृत में जब जब कोई लोग बोलेंगे उसको महात्मा बुद्ध बनाएंगे लोग। ओके, then gradually हुआ क्या, बुद्धिज्म में भी 10th AD तक आते आते प्राकृत खत्म कर दी गई, बुद्धिज्म ने भी संस्कृत अपना ली, बुद्धिज्म भी आम जनता से दूर हो गया। चलो कोई बात नहीं, हो गया, बैक टू सोशो। तो हिस्ट्री क्लास बाद में कभी। तो लैंग्वेज स्पोकन है ना, लैंग्वेज स्पोकन में भी कहते हैं रिचुअल्स लगे हुए हैं, फूड हैबिट, वेजिटेरियन खाना, नॉन वेजिटेरियन, मैनरिज्म, सुबह उठ के नहाना धोना एटसेट्रा, है ना। तो ये सभी चीज़ें कास्ट के साथ जुड़ी हुई हैं। तो अब वो क्या बोलते हैं कि देखो कि अब पहले कहते हैं, पहले रिचुअल क्राइटेरिया बहुत टॉप पे था, अब सेकुलर क्राइटेरिया डोमिनेट करता है। मैकी मैरियट की कहते हैं किशनगढ़ी विलेज की स्टडी देखते हैं तो कहते हैं स्टेटस चाहे, अब पहले स्टेटस सिर्फ आपको कास्ट से मिलता था, रिचुअल से, अब दोनों से मिलना शुरू हो गया, ठीक है। यूनिवर्सलाइजेशन, पैरोकियलाइजेशन हो रही है, जो मॉडर्न वैल्यूज़ आ रही हैं वो अपने गाँव तक पहुँच रही हैं, एंड जो ये ऊपर ब्रॉडर वैल्यूज़ हैं जैसे कास्ट वगैरह की, वो यूनिवर्सलाइज भी हो रही हैं सब तक वापस तो इंडियनाइजेशन ऑफ मॉडर्न ट्रेडिशन भी हो रही है कहीं ना कहीं। ओके, मतलब ये मैकी मैरियट ने बोला था, हमने पढ़ा भी था पीछे।
अब then उसके बाद जैसे MS Rao बोलते हैं यादव ऑफ UP, Kunbi Gujarat, है ना, जो SC Dubey ये बोलते हैं राजगौंड्स ऑफ MP। ये क्या बोलते हैं कि कहीं ना कहीं वेल्थ एंड पावर ने संस्कृताइजेशन करवा दी, कास्ट को मोबिलिटी मिल गई। एंड then इसलिए क्या फाइनली हम ये कंक्लूड करते हैं कि रिचुअल मोबिलिटी नहीं हो सकती जब तक सेकुलर मोबिलिटी ना हो। कहीं धन दौलत कमाओ, जो शाहरुख खान बोलते हैं हमें, जो धन दौलत कमाओ अपने आप लोग आपकी बात सुनेंगे, आपको पंडित बना देंगे वो, ठीक है जी। तो पंडित not exactly ब्राह्मण वाला पंडित, पंडित मतलब महान आदमी, जो पढ़ा लिखा आदमी। ओके, तो क्योंकि चीज़ों को सिंप्लीफाइड तरह से याद रखोगे तो याद भी रहेंगी। कॉम्प्लेक्स वर्ड जो है अंडरलाइन करके रखो, है ना। तो ये वाले वर्ड्स तो आपने बार बार पढ़कर एग्जाम में रिप्रोड्यूस करने ही करने हैं। ओके, then caste mobility, अब कुछ वर्ड्स हैं यहाँ पर। कास्ट मोबिलिटी का मतलब क्या होता है कि पूरा का पूरा ग्रुप ऊपर चला गया, ग्रुप की मोबिलिटी। क्लास मोबिलिटी क्या होती है, एक इंडिविजुअल ऊपर गया सिर्फ, ठीक है। तो ऑस्कर लुइस क्या बोलते हैं, Oscar Lewis is otherwise very critical of any kind of things happening in India, ठीक है। तो ऑस्कर लुइस बोलते हैं कि कहते हैं जैसे जैसे हमारे देश में क्लास मोबिलिटी आ रही है कि कुछ कुछ लोग ऊपर जा रहे हैं, कहते हैं inequality with in the caste बढ़ रही है, which is not very untrue, है ना, काफ़ी सच भी है कि इनइक्वालिटी विद इन कास्ट भी बढ़ रही है। एड्रियन मेयर बोलते हैं मल्टीपल डोमिनेशन आ रही है, हमने पहले पढ़ा ये कि जाट्स इकोनॉमिकली जो डोमिनेट करते हैं, जट एंड जाट, है ना, राजपूत पॉलिटिकली कर रहे हैं, ब्राह्मण्स रिचुअली। तो कहीं ना कहीं अब इनका, लेकिन हम देखें तो क्यूमुलेटिवली भी अब ये होना शुरू हो गया है। Let's say अगर आप हरियाणा में देखें या पंजाब में देखें तो जो ये Jat and Jat they both dominate economically, politically, ritually नहीं करते अभी, है ना। रिचुअली अभी भी ब्राह्मण्स ही टॉप पर है, चाहे, है ना, पंडित वगैरह जितने भी हैं मंदिरों में सभी अभी भी ब्राह्मण्स ही हैं मेजरली। ओके, then Srinivas जी आगे क्या बोलते हैं कि कहते हैं कि कास्ट मोबिलिटी तो हिस्टोरिकल फिनोमेना है, ऐसा नहीं है कि पहले नहीं हुआ करती थी, पहले भी होती थी, लेकिन एक्सेलरेट हो गई है मॉडर्निटी में, क्योंकि हो क्या रहा है सेकुलर स्ट्रक्चर में अब ये पावर, वेल्थ, एजुकेशन ये अचीव करना रिलेटिवली आसान हो गया, इसलिए कहते हैं एक्सेलरेट हो गई है। तो कहते हैं इसीलिए हमें एम्पीरिकली जो हमें फील्ड में उतर के देखना चाहिए कि हो क्या रहा है, अकॉर्डिंगली ही बात कर सकते हैं। Then Louis दुमो को क्रिटिसाइज करेंगे, वो कह रहे हैं कि पॉल्यूशन एंड प्योरिटी, LD के दो वर्ड हैं PNP, कहते हैं इस बारे में बात करें तो कहते पॉल्यूशन प्योरिटी एक तो कहते पूरी जुड़ी हुई है कास्ट के साथ, कॉर्पोरेट मतलब सभी के सभी जो भी इस कास्ट के लोग हैं ये या तो प्योर हैं या फिर पॉल्यूटेड हैं ओवरऑल, है ना। एक कहते हैं इंडिविजुअल के साथ भी जुड़ी हुई है, तो इसीलिए कहते हैं इंडिविजुअल भी हो सकता है ना कि इंडिविजुअल की बहुत सारी ऐसी हरकतें हो सकती हैं, उसकी प्रॉपर ऐसे कि ओवरऑल जो लाइफस्टाइल हो सकता है कि वो पॉल्यूटेड नज़र आए, है ना, या फिर प्योर नज़र आए, तो ऐसा हो सकता है, it is possible. तो कहते हैं लेकिन Sanskritization is way out of polluting activities. Okay, then वो कह रहे हैं इंडोलॉजिस्ट, जैसे LD भी इंडोलॉजिस्ट ही हैं, वो क्या बोलते हैं कि इंडोलॉजिस्ट अपने घुरेजी भी हैं, उनको क्रिटिसाइज करते हैं कि सर कास्ट स्टडी करो नॉट वर्ण, ठीक है, बहुत बढ़िया जी, ओके। एंड कहते हैं इसीलिए कहते हैं कि कि जो कहते कास्ट हमारी होली काउ नहीं है, होली काउ मतलब जिसको डिस्कस ही नहीं किया जा सकता और ऑल्टर नहीं किया जा सकता। कहते हैं it can be discussed and it can also be altered because it is not a holy cow. Okay, politics पे क्या बोलते हैं MNS, वो बोलते हैं कि अगर हम साउथ इंडिया में देखें तो कहते हैं कि कंसोलिडेशन भी हुई है, लोअर कास्ट की और मिडिल वाली कास्ट की कंसोलिडेशन हुई है। क्यों कहते हैं इसका रीज़न है क्योंकि लैंड रिफॉर्म्स हुए, इकट्ठे जो खेती बाड़ी करने शुरू हुई एंड इकट्ठे जैसे लैंड कंसोलिडेशन भी कर रहे हैं कई लोग ना, जैसे छोटे छोटे खेत हो गए तो काम करना मुश्किल भी है, तो बहुत से जगहों पर लैंड कंसोलिडेट भी हुई कि जो कोऑपरेटिव बनाए गए एटसेट्रा। एंड कहते हैं बाकी पॉलिटिकल सिस्टम डिसेंट्रलाइज हो गया। डिसेंट्रलाइज मतलब नंबर बेस्ड हो गया कि इकट्ठे जुड़ेंगे तभी कुछ बनेगा, अदरवाइज तो अकेले अकेले कुछ नहीं, किसी की बात मानी जा रही। तो डिसेंट्रलाइजेशन हो गई पॉलिटिकल सिस्टम में, नंबर बेस्ड पॉलिटिक्स हो गई है ना, जिसके पास नंबर्स हैं वो आ जाए। एंड then land reforms, तो कहते हैं साउथ इंडिया में कास्ट की कंसोलिडेशन भी हुई है। एंड then वो डोमिनेंट कास्ट के कुछ फीचर्स देते हैं, नंबर ये वो एटसेट्रा एटसेट्रा, आपको पता है, है ना। तो कहते हैं इसीलिए कहते हैं नंबर्स वाली जो बात देखें अगर, है ना, लैंड की बात देखें अगर एटसेट्रा, तो कहते हैं कास्ट ऐसा नहीं सिर्फ डिवाइड कर रही है, कास्ट यूनिफाई भी कर रही है, लोगों को जोड़ भी रही है। आगे एग्जाम्पल्स भी हैं, जैसे हमारे पास वो जैसे वो क्या बोलते हैं कि पर्टिकुलरली बहुत से, जैसे हमारे पास अगर आप चाहो तो कोट भी कर सकते हो ना, जैसे वो अजगर वाली बात इन्होंने एंड खाम वाली बात जो मैंने पहले देखी थी, MY वाली बात कि किस तरह से ये मिल जाते हैं एंड जो डोमिनेंट कास्ट को हरा देते हैं ना, जैसे पाटीदार को हरा देते हैं एटसेट्रा। तो इसीलिए पर्टिकुलरली क्या कास्ट यूनिफाई भी हो सकती है, यूनिफाई भी करा सकती है, ज़रूरी नहीं है सिर्फ और सिर्फ डिवाइड ही करे। एंड then उसके बाद ये कहते हैं कि अब MNS को अगर कंक्लूडिंगली देखें तो कहते हैं कि कास्ट को हम माइक्रो में देखें, बिल्कुल माइक्रोस्कोप में नीचे उतर के देख रहे हैं, तो कहते हैं कास्ट को कास्ट के जैसे ही देखना चाहिए क्योंकि इसमें मोबिलिटी है, वरना में जो हमारे पास वर्ण सिस्टम में मोबिलिटी नहीं होती, ब्राह्मण ब्राह्मण ही रहेगा ज़िंदगी भर एंड क्षत्रिय क्षत्रिय रहेगा। तो कहते हैं लेकिन कास्ट में मोबिलिटी है, वर्ण में नहीं थी। अगर हम माइक्रो में देखें तो हमें ये बात समझ आती है। लेकिन कहते हैं अगर हम मैक्रो में देखें, ऊपर से देखें हायरार्किकल सिस्टम, तो कहते हैं कास्ट वर्ण कैसे नजर आती है, ठीक है, वर्ण के जैसे नजर आती है कि अच्छा ये हम सब हैं तो चाहे ऊपर नीचे हैं लेकिन हैं तो ब्राह्मण, चाहे ऊपर नीचे हैं तो सभी सभी हम क्षत्रिय, है ना, चाहे आप अमीर चाहे हम गरीब, लेकिन हैं तो क्षत्रिय। तो कहते हैं कास्ट वर्ण के जैसे नजर आती है अगर हम ब्रॉडली देखें। ओके, तो कहते हैं इसीलिए ये यूनिफाई करने के काम भी आती है। People often use it to unify, ठीक है, क्योंकि नंबर्स मिलेंगे, नंबर मिलेंगे तो पॉलिटिक्स में पावर मिलेगी, ठीक है। तो बस देख रहे हो कहीं ना कहीं थोड़े से सेंट्रल आइडियाज होते हैं, उसी के आसपास ही कहानी घूमती रहती है। एंड then reservation में वो बोलते हैं कि अनटचेबल्स या ट्राइब्स को मिलनी चाहिए, OBCs को नहीं मिलनी चाहिए। वो कह रहे हैं ये पॉलिटिक्स ऑफ कास्ट है कि कास्ट की पॉलिटिसाइजेशन हो रही है, not a very good thing, he is not happy with it. तो सुप्रीमली ऑसम डायलॉग है, जितनी जगह यूज़ कर सकते हो करना, ठीक है। One of the best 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 things I have ever read. तो क्या बोलते हैं कि politics of reservation has overpowered sociology of reservation, ठीक है। कहते हैं सोशियोलॉजी समझेंगे रिजर्वेशन की तो अलग निकल के आती है, पॉलिटिक्स तो बिल्कुल ही अलग तरह से कुछ काम करवा रही है। ओके, then वो कहते हैं कि कास्ट सेकुलराइज भी हो रही है क्या, तो वो caste and its 20th century avatar एक किताब लिखते हैं। वो कह रहे हैं फिशन भी है, फ्यूजन भी है, आपस में टूटती फूटती भी रहती है एंड जो जुड़ती भी रहती है, है ना। जैसे कहते हैं लिंगायत एंड वोका लिंगाज ने मिलकर ब्राह्मण रूल ख़त्म कर दिया, दलित एंड ओबीसी मिलकर अकॉर्डिंगली बाकी जो दूसरे पार्टीज़ को जो अपनी कास्ट को हरा रहे हैं। तो कहते हैं लेकिन 1993 में कोलिशन जो ना it broke down, तो इसलिए he was quite hurt before he really died, है ना। वैसे जब जो टाइम्स ऑफ इंडिया में he writes an article before his death, तो वहाँ पे लिखते हैं कि सिर्फ इंटरेस्ट बेस्ड इंटीग्रेशन है, इंटीग्रेशन ऑफ हार्ट्स तो हो ही नहीं रही। तो ऐसे नहीं है दिल से दिल मिल गए, ऐसा नहीं हो रहा। कहते सिर्फ इंटरेस्ट बेस्ड है कि हम दोनों को पावर चाहिए, चलो हम हाथ में ला लें, ऐसे वाला है। कहते दिल से दिल नहीं मिल रहे। तो वो कह रहे हैं इसलिए कहते हैं ही रिजेक्ट्स मॉडर्निस्ट्स कि caste is going to die, कहते हैं ऐसा नहीं होने वाला, कास्ट तो रहेगी। एंड then Marxist को भी रिजेक्ट करते हैं कि क्लास रिप्लेस कर देगी कास्ट को, कहते हैं सर ऐसा भी नहीं होने वाला, ठीक है। तो वो कह रहे हैं इसलिए स्ट्रैटिफिकेशन इंडिया की बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है as compare to west. Okay, then हमने जो इनके बहुत सारे हमने क्रिटिसिज्म पहले भी किए थे, तो आगे और देख लेते हैं। घनश्याम शाह वो कह रहे हैं कि डोमिनेंट जो कास्ट कहते कुछ नहीं है, सिर्फ क्लास है, है ना। क्लास अच्छी हो गई तो अपने आप ही डोमिनेंट कास्ट बोल दिया। योगेश अटल बोलते हैं कि डिफरेंट जो डोमिनेंट कास्ट डिफरेंट लेवल पर डिफरेंट है, हमने पहले बात की है। टीके ओमन आपने पहले नहीं पढ़ा होगा, तो वो कहते हैं कि कास्ट तो एक पावर रिजर्वॉयर है, एक पावर का भंडार है, रिजर्वॉयर, समझ रहे हो आप। तो पावर रिजर्वॉयर है जिसको लीडर्स जिसमें से बहुत सी पावर जो विड्रॉ करते हैं, आम जनता को नहीं पता लगता, लीडर्स के लिए ही है सिर्फ ये। And then Edmund Leach आके लिखते हैं, जो रन अवे वर्ल्ड वाले, वो लिखते हैं कि सिर्फ पॉलिटिकल इकोनॉमिकल इंटरेस्ट की बात हो रही है, कोई इंटीग्रेशन नहीं है। Even he himself agrees later on in his life. Then जो योगेंद्र सिंह क्या बोलते हैं, कहते हैं बहुत ही माइक्रोस्कोपिक, बहुत ही छोटे लेवल पे उतर के इन्होंने चीज़ ऑब्जर्व करी और जनरलाइज कर दी, which he doesn't really like. Yogendra Singh बोलते हैं कि macroscopically it is not very true. Anand Chakravarti वो कह रहे हैं कि जो पावर फैक्शंस हैं, पावर फैक्शंस मतलब पावर फैक्शन में स्पेस डाल देना यहाँ पर, पावर फैक्शंस का मतलब होता है कि ऐसे इकट्ठे जो गठबंधन बनते हैं ना, वो कह रहे हैं कि जो गठबंधन बन जाते हैं, कोई कास्ट की कंसिडरेशन नहीं, कोई क्लास की कंसिडरेशन नहीं, मिक्स्ड पार्टी एक, मिक्स्ड पार्टी दूसरी, दूसरी आपस में मिल गए। कहते हैं MNS इसको तो कंसिडर ही नहीं करते कि जरूरी थोड़ी नहीं सिर्फ कास्ट के कास्ट ही मिल रहे हैं, A caste versus B caste हो गई तो ए ने सी के साथ हाथ मिला लिया, बी ने डी के साथ, कहते ऐसा तो हो ही नहीं रहा। कहते पावर फैक्शन भी तो होती है जो कि मल्टीपल तरह से लोग इकट्ठे होके आपस में वो एक गुट बनाकर, एक पार्टी बनाकर पावर कैप्चर कर लेते हैं। कहते हैं वो तो वो MNS study ही नहीं करते। ओके, then बाकी गेल ऑम्वेट वगैरह की बात भी हम कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। ओके, LD की बात करते हैं, लुई डुमो।
तो LD के बारे में यहाँ पे देखते हैं बहुत ही जल्दी से। तो LD क्या बोलते हैं कि वो कह रहे हैं कि एक काम करते हैं, मैं LD और जो आगे वाले लेक्चर में कंटिन्यू करता हूँ, वीडियो हमारे बीच में बंद हो जाते हैं, तो let's just keep it short. ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, जल्दी मैं कंटिन्यू करूँगा।